नमस्कार आप देख सकते हैं इस वीडियो में साथियो यहां पर यह जो आधनिक बागवानी है इसके लिए बिल्कुल यह गड़े जो है खोदे गए हैं बिल्कुल एक सीध में और मैं अब आपको दिखाऊंगा कि इन पौदू को कैसे लगाया जाता है इस पौदे की कीमत मैं पहले भी बता चुका हूँ गाड़ी का किराय मिलाकर प्रती पौदा 600 रुपे इसकी कीमत है तो मैं आपको दिखाऊंगा किस तरह से जो है यह पौदा लगाया जाता है इसकी जाड़ें बिल्कुल बहुत स्वस्थ दिख रही हैं एकदम बिल्कुल ज यह जो जड़ें हैं इनकी जो जड़ जिस दिशा की और जा रही है उस जड़ को उसी दिशा की और जो है लगाया जा रहा है अब यहाँ पर यह दो पौदे जो हैं जो है इनको बिल्कुल अच्छे से लगा दिया गया है और अब मैं आपको दिखाऊंगा यहाँ पर यह श पोदार ओपन कर रहे हैं महिंदर भारदवाजी आपको बहुत बहुत बदाई तो आप देख सकते हैं यह भी यहाँ पर प्लांटेशन के लिए आए हुए हैं यह देख सकते हैं इनकी जो यह जड़े हैं काफी अच्छी हैं और यह थोड़ा सा आपको बताऊँगा कि इसका जो नाम है यह है रूट स्टॉक रूट स्टॉक मतलब यहं पर यहाँ तक इस जड़ ही है जब इसको यहाँ तक अगर मिटी में भर देंगे यहाँ तक मिटी को तो इसके चारों तरह जड़े निकलेंगी तो आपस में जो है ये प्लांट जो है ये कलम ये जड़ के ही उपर की गई है तब ही जो है इसका नाम जो है वो रूट स्टोक रखा गया है तो यहां पर पौदा लगाते हुए इस वक्त आप देख सकते हैं शिरी ओमंदर खना जी भी जो है ये पौदार ओपन कर रहे हैं रूट स्टोक लगा रहे हैं तो थोड़ा सा ओमंदर खना जी से भी बात चीत करते हैं बागवन भायों की जानकारी के लिए ओमंदर खना जी नमशकार जी तो आप जो है यहां पर यह कौण सा पौदा लगा रहे हैं इसका थोड़ा सा जो साइंटिपिक नाम क्या है बता दीजीगा मैमा गाला है तो मैमा गाला का रेट भी सहमी है तो सब का सहमी है गाड़ी का किराय मिला कि 600 रुपर प्रती पोदा है ठीक तो आप देख सकते हैं काफी जो है मैनत है इस बागवानी के लिए और साथ साथ में इसका रजल्ट भी ये जो है मतलब तीन साल में अच्छे से जो है ये फाल भी देगा इसमें सासाथ में पोदा लगाते जो है ये गोबर भी डाल रहे हैं तो इसमें देखिए किस्तरा से गोबर डाला जाता है ये थोड़ा साथ में गोबर डालते हुए भी आप देख सकते हैं इस बागवानी को बल्कोल एक तम पेक्यानिक पीदी द्वारा जो है इसका पोदा रोपन किया जा रहा है इसमें इसकी जड़ों के नीचे जो है ये बिमिल प्रकार की दवाईयों का भी इस्तेमाल किया जा रहा है काफी जो है इसमें आसी तवायां भी डाली जा रही है ताकि ये जो पोदा है इसमें कोई बिमारी ना लगे तो आप देख सकते हैं इस वक्त जो है बिनोद खना भी काफी बीजी है ये जो है पोदा रोपन शेरी बिनोद खना जी का ही चल रहा है तो बिनोद खना जी आपको बहुत बहुत बदाई तो बिनोद खना जी से में कुछ खास बात चीर की जाए तो इस वक्त जो है बिनोद खना जो है हम लोग तो मदद के लिए आए हुए है यह जो है और्चड जो है श्री बिनोद खना जी का लग रहा है काफी बढ़िया है यह देखिए यहाँ पर यह जो है नीचे कुछ जो कैंची से काट भी रहे हैं इसमें आप इस तरह थोड़ा थोड़ा गोबर भी डाला जा रहा है तो जो है सबसे इसको माना जा सकता है कठिन बागवानी है बहुत जबरदस्त मेनत है इसके लिए समय पर सीचाई की भी वश्कता है तो इस उमीद के साथ ये वीडियो मैं आप भाईयों तक पहुँचा रहा हूँ जो भी किसान भाई बागवान भाई इस वीडियो को देखेगा सुनेगा ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को लाइक करें कमेट करें शेयर करें और वीडियो अच्छी लगे तो मेरे कैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें